मध्यप्रदेश की राजनीती में दीपक जोशी को लेकर फिर उबाल आ गया है इस बार दीपक जोशी ने ऐसा खुलासा किया है जिसे सुनकर यकीनन बीजेपी निता सक्ते में होंगे इससे पहले तक बीजेपी ने कॉंग्रेस के साथ जो खेल खेला वही खेल अब कॉंग्रेस बीजेपी के साथ खेल रही है पर जब-जब कॉंग्रेस चाल चलती है बीजेपी बोखला जाती है क्योंकि कॉंग्रेस गुपचुप तरीके से बीजेपी में सेंध लगा ही रही है पूर्वमंद्री दीपक जोशी ने भी ऐसा ही एक खुलासा किया है जिसके बाद से बीजेपी नेताओं की सांसे रुग गई है दीपक जोशी ने बयान दिया है कि कॉंग्रेस नेताओं ने उन्हें कॉंग्रेस में शामिल होने का ओफर दिया लेकिन जोशी ने उन्हें ठुकरा दिया दीपक जोशी ने बताया कि कुछ कॉंग्रेस नेता लगातार उनसे संपर्ख कर रहे थे और कॉंग्रिस में शामिल करवाना चाहते हैं हाला कि दीपक जोशी ने इसके बाद भी ये कहा कि वो भाजपाई है और हमेशा बीजेपी में ही रहेंगे लेकिन पहले वो जिस तरह के बगावती तेवर दिखा चुके हैं उसे देखकर लगता है कि दीपक जोशी ने बीजेपी को धांडस नहीं बधाया बलकि हिंट दिया है कि कॉंग्रिस की उनमें दिल्चस्पी बरकरार है उपचुनाव में अंदेखी हुई तो वो भी बड़ा कदम उठा सकते हैं